नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। akansha dubey मामले में आखिर अब तक क्या कुछ हुए और वो कौन-कौन से सबूत है जो पुलिस को मिल चुके हैं और आखिर अब पुलिस इसमें कौन सा अगला कदम उठाने वाली है, कौन-कौन से सवाल हैं जिनके जवाब अब दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद मिल सके हैं, सकते हैं। आज के प्रोग्राम में इस बात पर चर्चा करते हैं। आपको सबसे पहले बता दें कि sanjay singh जो इस पूरे मामले में दूसरे मुख्य आरोपी के तौर पर सामने आ रहा था, उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही वो सभी आरोप जो आकांक्षा की मां मधु दुबे ने लगाए थे, अब उन आरोपों पर पुलिस छानबीन कर रही है। पहला आरोप तो यही था कि आखिर क्या सच में करोड़ों की लेन देन की गई है, क्या करोड़ों का हेरफेर हुआ है akansha dubey के साथ, क्या जो वो गाड़ी अ, samar singh ने खरीदी थी हाल में ही, उस गाड़ी में akansha dubey के पैसे लगे हैं। इन सभी अ, की जांच पड़ताल करने के लिए और साथ ही आकांक्षा के काम को लेकर के दस्तावेजों की तलाशी के लिए अब samar singh को मुंबई ले जाया जा सकता है। बता दें कि पुलिस रिमांड पर इस वक्त samar singh है। हालांकि चार शर्तों पर पुलिस की रिमांड sanjay singh पर दी गई है। उन वो चार शर्तें जो हैं उसमें सबसे पहली शर्त यही है कि पुलिस रिमांड केवल सा-, सत्रह अप्रैल शाम पाँच बजे तक रहेगी। दूसरी जो इसमें शर्त है वो ये रखी गई है कि अगर samar singh चाहे तो अपने वकील के साथ, अ, पुलिस की जो रिमांड है जिसमें वो पूछताछ करेगी उसमें बैठ सकता है, लेकिन जो वकील है वो बीस मीटर की दूरी पर रहेगा। जो इसमें तीसरी सबसे बड़ी, अ, शर्त रखी गई है वो ये है कि जब भी आरोपी को पूर-, पूछताछ के लिए रिमांड पर लिया जाएगा और जब आरोपी को दोबारा से जेल में भेजा जाएगा, इन दोनों समय में मेडिकल होना ज़रूरी है। और अहम है चौथी शर्त जिसमें कहा गया है कि samar singh के साथ कोई भी अमानवीय व्यवहार नहीं किया जाएगा। इस बीच बता दें कि अब इन चार शर्तों पर पुलिस के लिए चुनौती ये है कि आखिर इतनी जल्दबाजी में कैसे samar singh से सभी सवालों के जवाब मिल सकते हैं। इस बीच samar singh न, को न केवल मुंबई के गोरेगांव में ले जाया जाएगा जहां उसका ऑफिस है, बल्कि लखनऊ में भी पूछताछ के लिए samar singh को ले जाया जा सकता है। ये दोनों ज-, जगह जो हैं वो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि एक जगह मुंबई में जहां दस्तावेजों को छुपा करके रखा गया है, तो वहीं दूसरी ओर लखनऊ में मोबाइल फोन को भी छुपा करके रखा गया है। बता दें कि ये जो दोनों दावे हैं वो पुलिस के हैं। इन्हीं दावों पर पुलिस को कस्टडी रिमांड भी मिली है। इस बीच बता दें कि sanjay singh को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। sanjay singh से उन सभी बातों पर पूछताछ की जाएगी जो कि काफी अहम है और सबसे बड़ी पूछताछ पैसों की लेन देन और साथ ही धमकी देने को लेकर के की जाएगी। हालांकि हैरानी की बात यह है कि पुलिस के मुकदमे से डरने वाला sanjay singh आखिर किसी को धमकी कैसे दे सकता है। हालांकि जो मां है उन्होंने आरोप लगाया है कि sanjay singh ने धमकी दी थी। हालांकि अब पुलिस sanjay singh के पुराने जितने भी केसेस हैं उसे तलाशने की कोशिश करेगी। sanjay singh का दावा है कि उस पर कोई भी पुलिस का मुकदमा नहीं है। अब इस बात की जो तहकीकात है वो पुलिस करने वाली है। और साथ ही बता दें कि जिस तरीके से आरोपियों पर और साथ ही पुलिस पर आरोप लगाए गए थे, खुद जो akansha dubey के परिवार के वकील हैं वो सामने आए थे। उन्होंने तीन पहलुओं पर सबसे ज़्यादा जोर डाला था। सबसे पहला पहलू ये कि आखिर जब परिवार है आकांक्षा का, जब वो रिपोर्ट लिखवाने जाता है तो रिपोर्ट को बदल क्यों क्यों दिया जाता है। आकांक्षा जिस हालत में मिली है, क्या उस हालत में कोई अपनी जान दे सकता है? जो दूसरा उन्होंने सबसे बड़ा सवाल उठाया और साथ ही आरोप भी लगाया पुलिस पर, वो था कि आखिर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हेरफेर क्यों की गई है और 20 एमएल जो पदार्थ आकांक्षा के शरीर से मिला था अभी तक उस पर खुलासा नहीं किया गया है। हालांकि उन सभी रिपोर्ट्स को, उन सभी की जांच के लिए akansha dubey के जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, चाहे विरसा रिपोर्ट है, उसके लिए उस लखनऊ की प्रयोगशाला में भेज दिया गया है। वहां जांच चल रही है, लेकिन अभी तक जांच पूरी नहीं हो पाई। ये भी काफ़ी हैरानी की बात है। साथ ही विरसा रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है। और सबसे अहम जो बात है केस में वो है akansha dubey का फ़ोन। बार बार मां का दावा है कि आकांक्षा के फ़ोन में कई अहम सुराग है। पुलिस भी इस बात का दावा करती है, वो अनुमान जता रही है कि आकांक्षा के फ़ोन से और samar singh के फ़ोन से कई बड़े खुलासे हो सकते हैं। ऐसे में अब तक लखनऊ की प्रयोगशाला में आकांक्षा के फ़ोन को अनलॉक क्यों नहीं किया गया है, अभी तक इसका जवाब खुद पुलिस के पास भी नहीं है। हालांकि आरोप जो है पुलिस पर लगाए जा रहे हैं। इस बीच सबसे अहम बात यह है कि वही सारनाथ की पुलिस है जिस पर बार बार परिवार ने आरोप लगाए। एक साल पुराने केस के बारे में भी जिक्र किया कि एक साल पुराने केस में भी सारनाथ की पुलिस ने आकांक्षा का साथ नहीं दिया था। अगर उस वक्त साथ दिया होता तो शायद आज आकांक्षा हमारे बीच में रहती। अब उसी सारनाथ की पुलिस ने क्राइम ब्रांच के साथ मिल करके संजय और समर, वो दोनों आरोपी, उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। और साथ ही अब उन दो लोगों पर भी जो पुलिस की गाज है वो गिरने वाली है, जिसका दावा sanjay singh ने किया। आपको बताते चले कि sanjay singh और samar singh दोनों ने ही कई अलग-अलग दावे किए हैं। samar singh ने अपनी पूछताछ में कहा था कि आकांक्षा दो लोगों के साथ करीबी संपर्क में थी। वो दो लोग कौन थे उसे उसके बारे में नहीं पता, लेकिन वो वाराणसी और मुंबई से ताल्लुकात रखते थे। अब पुलिस उनसे भी पूछताछ का दौर शुरू करेगी और सीन एक बार फिर से रिक्रिएट करने की कोशिश करेगी, जो इस पूरे केस में काफी अहम साबित हो सकते हैं। इस बीच बता दें कि akansha dubey के मामले में तमाम ऐसे सबूत हैं जो अभी नदारद है। अब पुलिस ने उन्हीं सबूतों के सबूतों पर दावा करते हुए कोर्ट से जो रिमांड मांगी उसमें फ़ोन का जिक्र सबसे अहम है और फ़ोन का जिक्र कई बार किया गया। लेकिन यहाँ सवाल ये उठ रहा है कि ये वही पुलिस है जो बार बार कह रही थी कि आकांक्षा के आरोपी samar singh अपना फ़ोन का लोकेशन बदल रहे हैं, फ़ोन कहाँ है अभी इसके बारे में नहीं पता। और साथ ही अब यही पुलिस है जो कह रही है कि फ़ोन जो है वो मुंबई के ऑफिस में ही छिपाया गया है। ऐसे में ये जो दोनों बयान हैं ये आपस में मेल नहीं कर, का, मेल खाते नहीं हैं। लेकिन फिलहाल पुलिस का ये दावा कितना सही रहता है ये भी काफ़ी दिलचस्प बात होगी देखने के लिए। और साथ ही आपको बता दें जो सीबीआई जांच की बार-बार मांग की जा रही है अब कहीं ना कहीं वो ठंडी पड़ती हुई भी नजर आ रही है। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। ऐसे में सीबीआई जांच की मांग जो योगी आदित्यनाथ के पास पत्र लिख करके दिया गया था वकील द्वारा, वो यकीनन खारिज की जा सकती है। साथ ही अब यहाँ पर बात करें samar singh के वकील की ओर से, तो samar singh के वकील भी अपने मुवक्किलों को बचाने के लिए अलग-अलग पैतरे खेल सकते हैं, जिसमें उन दो आरोपियों का जिसका जिक्र खुद samar singh ने किया कि वो जो दो लोग थे जो आकांक्षा के करीबी थे, उन दो आरोपियों को ढूंढ करके निकालने का काम अब कहीं ना कहीं samar singh के वकील का भी है। और samar singh के वकील अगर जब कोर्ट में दलील देंगे तो यकीनन उन दो लोगों का जिक्र ज़रूर कर सकते हैं। देखना ये होगा कि अब जो वो मिस्ट्री मैन के तौर पर वो जो दो लोग इस केस में जुड़ चुके हैं वो कैसा दावा करते हैं और क्या उन दो लोगों का आकांक्षा की परिवार के साथ कोई कनेक्शन जुड़ता है, क्या आकांक्षा का परिवार कुछ छुपा रहा है, यकीनन उन पर भी सवाल खड़े किए जाएंगे। और samar singh के वकील अब इस केस में akansha dubey के परिवार को फंसाने का भरपूर कोशिश करते हैं। देखना ये होगा कि अब इस पूरे केस में क्या संजय और समर फंसते हैं या फिर आकांक्षा के परिवार वालों ने जो आरोप लगाए हैं वो उन्हीं आरोपों में खुद कटघरे में खड़े होंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही, देखते रहें next9life।